बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपने आज तक बहुत तरह के कबाब, बहुत तरह की टिक्कियाँ बनाई होंगी, लेकिन आज टोटली डिफरेंट चीज़ है। इसकी जिस तरह से आपको लुक बहुत डिफरेंट नज़र आ रही है, इसका टेस्ट भी बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही डिफरेंट होगा। मतलब कि एक दफ़ा इसको बना लेने के बाद इंशाअल्लाह आप इसको बार बार बनाएंगे। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही न्यू टेस्ट आपको मिलेगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे हमारे पास बंद गोभी का एक खूबसूरत सा फूल है जिसको हम दो टुकड़ों में काट देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपने इसकी जो कटिंग करनी है वो थोड़ी सी आपने बड़ी करनी है, ठीक है। इस तरह से ये देखें बहुत ही आसानी से हो जाएगी और इससे क्या होगा, हमें Recipe में आगे जाके आसानी होगी अगर आप कटिंग बड़ी करेंगी। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह से कटिंग हमने कर ली है, पूरा फूल हमने काट लिया है। खूबसूरत सी एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम इसको ऐड कर देंगे। चलें जी, अब आपने क्या करना है, फ्लेम को हाई कर देना है और इसके अंदर आपने एक से आधा ग्लास पानी का भी ऐड कर देना है, ठीक है। इसके स्टीम में ये जो बंद गोभी है ये सॉफ्ट हो जाएगी और इसका जो कच्चापन है वो भी दूर हो जाएगा। तो इसके लिए ये तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लेगी। उसके बाद उसी के बीच में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ हमें स्पेशल सा फ्लेवर चाहिए अनियन का। तो ये लें जी, एक से दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल में हम एक अनियन बिल्कुल बारीक चॉप इस तरह से यहाँ पे हम फ्राई करेंगे और जब ये ट्रांसपेरेंट सा इस तरह का हो जाएगा तब देखें इसके अंदर हम ऐड करेंगे थोड़ा सा वन टीस्पून के करीब लहसुन का पेस्ट, ठीक है। अब यहाँ पे इसको भी हम एक से दो मिनट पका लेंगे। इसको ब्राउन नहीं करना, इसको आपने ओवर कुक नहीं करना, ठीक है। हल्का सा जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाए इसको आपने साइड पे कर लेना है। तो यहाँ पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बंद गोभी जो है हमारी वो सॉफ्ट हो चुकी है काफ़ी और ये देखें ये काफ़ी बैठ भी चुकी है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, इसको फ्लेम को ऑफ कर देना है और उसके बाद ये देखिए सॉफ्ट हो चुकी है, इसका आपने पानी निकाल लेना है और इसको ठंडा होने देना है, ठीक है। तो मैंने ठंडा पानी ऊपर डाल दिया जिससे ये फ़ौरन से ठंडी हो गई है। अब इसको एक खूबसूरत से बॉल में ऐड कर लेंगे। अब देखिएगा कितनी शानदार सी इसकी हम जो है यहाँ पे सीजनिंग करेंगे। तो ये लें जी, प्याज और लहसुन जो हमने अभी हल्का सा सौते किया था इसको निकाल लेंगे। हमें ऑयल नहीं चाहिए, सिर्फ हमें यहाँ पे प्याज चाहिए, ठीक है। यहाँ पे हम बहुत ही शानदार अंडे का फ्लेवर भी इसमें ऐड करेंगे, ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे दो अदद अंडे। अंडे से क्या होगा, इसका एक तो ये क्रिस्पी भी हो जाएगी हमारी Recipe, दूसरा अंडे का एक बहुत ही शानदार फ्लेवर भी आएगा इसके अंदर, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हमें इसमें एक से डेढ़ टीस्पून नमक का चाहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बंद गोभी थी, फीका हो जाएगी Recipe. काली मिर्च हाफ टी स्पून इसमें ऐड करेंगे। बेसिकली इसको हमने बहुत स्पाइसी नहीं करना, लाइट सा इसका हमने बिल्कुल टच रखना है, ठीक है, इसलिए काली मिर्च ज़्यादा है।
हल्की सी फ्लेवरिंग करेंगे, ज़ीरे की एक चुटकी और जो लाल मिर्च है वो सिर्फ हाफ टी स्पून जाएगी, ठीक है। और बाइंडिंग के लिए यहाँ पे हमने मैदे का इस्तेमाल करना है। पाँच से छः टेबल स्पून मैदा जो है इसमें काफ़ी होगा। ये लें जी, बाइंडिंग के हिसाब से ऐड करेंगे। अब आपने क्या करना है, अच्छे से इसको मिक्स करना है। पानी इसमें बिल्कुल ऐड नहीं करेंगे। और इसको ऐड करने के दौरान अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो एक दफ़ा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें एक इनाम होता है कि हम सही काम कर रहे हैं। और अगर पहले से कर रखा है तो thank you so much. तो ये देखिए जी, माशाल्लाह से हमने इस शानदार से मिक्सचर को तैयार कर लिया है। इसको आप बना के रात को रख भी सकते हैं अगले दिन बनाने के लिए सुबह नाश्ते में। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे आपने इसकी जो स्नैक्स कैसे बनाने हैं, ठीक है, आप इसको कोई भी शेप दे लें, डजेंट मैटर, लेकिन हम इसको खूबसूरती के साथ करेंगे। एक से दो टेबल स्पून इसमें कुकिंग ऑयल लेंगे और बिल्कुल लो सा फ्लेम रखेंगे, ठीक है, क्योंकि हमने स्नैक्स को शेप देनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो एक टेबल स्पून भरकर ऐड करेंगे। उसके बाद स्पैचुला की मदद से हम इसको शेप दे लेंगे। ना भी शेप दे डजेंट मैटर, आप जिस तरह से मर्ज़ी इसको लच्छेदार भी रखना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे फ्लेम लो इसलिए था कि कहीं ये फ़ौरन शेप में ना आ जाए और हम इसको अच्छी सी शेप दे लें खुद से, ठीक हो गया। तो इस तरह से हम तीन से चार इसमें डाल के अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे। बहुत ही आसानी से अंदर तक कुक होगा। वेजिटेबल्स हमने कुक कर ली थी, प्याज और जो बंद गोभी है वो ऑलरेडी कुक है। बंद गोभी का इस्तेमाल ज़रूर रखा करें, कॉन्स्टिपेशन के लिए बहुत अच्छी है, बड़ी आंत के लिए बहुत अच्छी है, स्टमक के लिए बहुत अच्छी है, आपकी स्किन को फ्रेश और ताज़ा रखती है, बॉडी में डिहाइड्रेशन नहीं होने देती। तो ये लें जी, शानदार स्नैक्स तैयार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारा तो हमारे खानों में तो मेरे परसों बंद गोभी cabbage स्नैक्स आपके लिए तैयार हैं। So cabbage is tastier than meat. तो thank you so much. इसी तरह Snacks Recipes के लिए, इजी Snacks Recipes के लिए, कबाब Recipe के लिए, यमी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में यही दुआ में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।